सो ही गाईज आज हम बनाएंगी ब्रोथ या आप इसको एजे हिजाब बिन भी वियर कर सकते हों सो फस्ट मैंने सिलर वायर को गट करके उसके अगेंड को थोड़ा सा कॉप कर दिया है और उसी एंड में गॉल्डन दी चैन को इंसर्ट करके अठीसे लौक कर दिया है थे aug Den me use कुरूँगी ए golden head bin crystal beads and pearl beads डिकेट को मैंने हेट पिन में फ्री सो इंसर्ट करके शorshipet को ऑप कर दिया है अब चेन की सेकिन साइड में भी ऐसे ही बीड्स को हैंकर दूंगी यहापर मैं वायर को थोड़ा ऐसे गिज़ दूंगी ताकि कलोज से अच्छे से पास हो जाए और बस रेडी है हमारा व्यूटिफल ब्रोच और देखिए इसे जो यूज़ करने का प्रोसेस है वो कुछ इस तरीके से है हमें वायर को कलोज से अच्छे से पास करना है और चेन के लास छोल को वायर में अच्छे से रबल स्टोपर लगा देना है और देखिए रेडी है हमारा व्यूटिफल ब्रोच और आप इसे इसे ही जापिन भी यूज़ कर सकते हो व्यूडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कोमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें बाई